बहुत ही उत्सावर्दक परणाम है यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ने मानवी के कल्यान के लिए टमिटेड है जो देश के उजवल भविश्य के लिए समर्पित है विश्य कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाउं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूह के गाउं और शायर के युवां हर समुदाय के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब यह चार ऐसी महत्वकून जातियां है जिनका एंपावर्मेंट उनको भविश्य को सुनिशित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उस्यों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्थन मिलता है और जब गुड गवर्णन्स होता है पूर्मत यह जन हीत के लिए समर्थन होता है तो एंटी इंकंबंसी शब्द इर्रेलेवेंट हो जाता है और हम लगातार यह देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकंबंसी कहें कोई उसे गुड गवर्णन्स कहें कोई उसे ट्रांसपरंसी कहें कोई उसे राष्ट हीत की जन हीत की ठोश योजनाएं कहें लेकिन यह लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जानादेश के बाद आज हम संसद के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस संसद भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अईतिहांसिक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कार करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद रवस्ताओं में कुछ कमिया महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा संसदों और विजिटर्स को भी मीडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आदर्णिय उप्राश्पति जी और आदर्णिय स्पीकर महोदय के नेतुत्म में उन चीजों की तरह पूरी तरह निग्रानी है और आप से भी मैं कहूंगा कोई चीज जैसे छोटी मोटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान अकर्षित करना क्योंकि यह चीजे जब बनती हैं तो आवश्यक्ता गैनुसार बदलाव की भी जरूरत होती है देश ने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सत्र के प्रारम में विपक्ष के साथ्यों के साथ हमारी हमारा विचर विमर्ष होता है हमारी में टिमूंसे चर्चा करती है मिलकर के भी सबके सहयोग के लिए हम हमेशा प्रार्षना करते हैं आगरे करते हैं इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई है और आपके माध्यम से में सारवजिनिक हमेशा हमारे सभी सांसदों से आगरे करता हूं लोक्त्र के मंदीर जन आकांग्छाओं के लिए विख्सित भारत की नीवत को अधिक मजबुद बनाने के लिए बहत महत्वपूर मंच है मैं सभी मान्य सांसदों से आगरे कर रहा हूं कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझाव के द्वारा क्योंकि जब एक सांसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्व होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उत्तम से मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगरे करता हूं और अगर मैं वर्तमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूं तो जो विपक्ष में बैटे हुए साथी है यह उनके लिए गोल्डन अपरजुनिटी है इस सत्र में पराजय का गुशा निकालने की होजना बनाने के बिजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारत मत्ता की प्रवुत्ती को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारत मत्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्टिकौन बढ़लेगा उनके लिए नया द्वा खुल सकता है अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर करके आईए हर किसे का भविष्ट बना है निराज होने की जरूत नहीं है लेकिन कृपा करके बहार के पराज़े का गुस्सा सदन में मत उतारना हताशा निराशा होगी आपके साथ्यों को आपका दम दिखाने के लिए कुन्न कुर करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत बनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुबहों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोध के विले विरोध का तरीका छोड़िए देशित में सकारात्मक चीजों का साथ दीजिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमत में बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करवध्य प्रार्षना करता रहा हूं कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकों से भी कहना चाहता हूं कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारत्पक्ता का संदेश के आपकी छभी नफरत की और नकारत्पक्ता की बने वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है लोगतंत्र में विपंश भी इतना ही महत्वपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोगतंत्र की भलाई के लिए मैं फिर से एक बार अपनी भावना को प्रकट करता हूँ 2047 अब बेश विक्सिद होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता है समाज के हर वर्ग में यह भाव प्रादा हुआ है कि बस आगे बढ़ना है इस भावना को हमारे सभी मान्य सांसत समत्र आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्ते प्रार्तना है आप सब को भी साथ हो मेरी बहुत बहुत शुब कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद अजय पर विपक्ष को गुस्से की ज़रूरत नहीं है उन्हेंने कहा है कि सदन में आएं तो इन राज्यों में जो हार हुई है उसका गुस्सा लाने की बचाएं आगे किस तरीके से देश के विकास के लिए काम किया जा सकता है देश को कैसे विक्सित बनाया जा सकता है उसको ले करके सवाल जवाब करें या करके संसद में चर्चा से ही समाधान निकल सकता है ना कि पराजे का गुस्सा निकालने से तो आज से संसद का जो शीतकालिन सत्र है उसके शुरुवाद जो है होने जा रही है और इसी को पियम मो अभी नहीं लेकर के बयान दिया।